हेलो फ्रेंट्स, वेल्कम बैक टू माइ चैनल, मैं हूरूपा और आज मैं आ गई हूँ मैगी फ्यूशन रेंज के रिवियू करने के लिए मार्केट में नए-ने लॉंच हुए है लिमिटेड एडिशन मैगी फ्यूशन रेंज उसके दो वेरियेशन के रिवियू मेरे चैनल में है आज मैं रिवियू करने बाली हूँ मैगी फ्यूशन सिंगापोरियन टैंगी पेपर नुडल्स देखिए ये तो बस 20 रुपिस में मिल रहे हैं मार्केट में अभी अभी नए-ने लॉंच हुए है तो इसका टेस्ट कैसा है क्या है वो इमें आज बनाऊँगी खाऊँगी और आप लोगसाद शियर भी करऊँगी तो चलिए इसको तयार करते है उसके बार बताएंगी कि इसका टेस्ट क्या है कैसे है तो चलिए शुरू करते हैं लेट्स बिगीन मैंने पैन चड़ा दिया है और अभी एड़ कर रही हूँ पानी और कट कर लेती हूँ मैगी फ्यूशन सिंगापोरियन टैंगी पेपर नूडल्स की पैकेट देखिए और पूरा के पूरा पैकेट में इस पानी के अंदर एड़ कर रही हूँ मैं और कुछ भी नहीं एड़ करूंगी बस ये टेस्ट मेकर जो है इसके अंदर दिया हुआ वो ही मैं एड़ करूंगी मैं एड़ कर रही हूँ टेस्ट मेकर और अभी इसको बस पका लीजिए तीन मिनिट के लिए ऐसे पलट दीजिए और पका लीजिए बहुत ही अच्छा एक एरोमा आ रहे है पता नहीं है स्वात कैसा है देख लीजिए नूडल्स मेरी पके है हलका सा ग्रिनिश एक कलर आये है और ये नॉर्मल मैगी नूडल्स से थोड़ा ज़्यादा मोटा है तो चलिए इसका स्वात कैसा है वो अभी चेक कर लेते हैं देखिए हलका सा ग्रिनिश कलर आ रहे है और साथी साथ जिंजर के बहुत ही स्ट्रॉंग एक एरोमा आ रहे है तो चलिए अभी इसको टेस्ट करते है मैगी फ्यूशन सिंगापोरियन टैंगी पेपर नूडल्स अभी तो रेड़ी है तो चलिए अभी टेस्ट करते है टैंगी नेस थोड़ा सा है और स्वाद मैं आउट आप टेन इसको शिक्स दे दूँगी क्योंकि उतना अच्छा मेरे को नहीं लगा हाँ अच्छा है लेकिन उतना भी जादा टेस्टी नहीं है इससे तो मैगी नॉर्मल जो आते है या फिर मैगी स्पेशल मसाला वो बहुत ही टेस्टी है मैगी फ्यूशन के तीनों के तीनों मैंने ट्राइ किया लेकिन ये मैगी स्पेशल मसाला के हिसाब से उतना ज़्यादा टेस्टी नहीं है तो ये रही मेरी आज की मैगी फ्यूशन सिंगापोरियन टैंगी पेपर नूडल्स की रिविव तो अगर अच्छा लगे तो ये वीडियो को लाइक करना शेयर करना और मेरे चनल को जरूर सब्सक्रेब कर लेना आज के लिए इतना ही टिल देन टिक याड बाई बाई